Hello friends, welcome to RS Learning. आज हम बात करेंगे, ये Class 7th की फिजिक्स का चैप्टर है, ये फर्स्ट चैप्टर है physical quantities and मेजरमेंट। क्या है? Physical quantities and measurement. जैसा कि एक स्टूडेंट ने मुझे ये चैप्टर पूरा भेजा है, इसका पीडीएफ। हो सकता कुछ जो टर्म्स हैं आपको क्लियर ना दिखें, क्योंकि पीडीएफ इतना क्लियर नहीं है और एक्चुअली में अभी लॉकडाउन चल रहा है, तो इस वजह से बुक्स वगैरह की जो अवेलेबिलिटी है कम है, बुक्स नहीं मिल पा रही हर किसी को। तो उसने रिक्वेस्ट भी की कि सर आप बनाइएगा इस पर, तो मैं इसलिए और बना रहा हूँ। लेकिन पीडीएफ थोड़ा सा इतना क्लियर नहीं है चीज़ें, लेकिन मैं आपको बोलूँगा जैसे जो भी जो भी टर्म्स आते हैं मैं आपको रिपीट करूँगा एक दो बार। अगर आप लिखना चाहो तो उनको लिख सकते हैं, है ना। अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो आप लिख सकते हैं उसको, और जो भी डेफिनेशन मैं बोलूँ, जिस तरह समझाऊँ, आप उनको समझ सकते हैं। तो देखिए, ट्राई करिएगा। सबसे पहले बात करते हैं physical quantities की, क्या होती है physical quantities. तो जो फिजिकल क्वांटिटी क्या है, फिजिकल क्वांटिटी क्या है, एनीथिंग, कुछ भी हो सकता है जिसको हम मेजर करते हैं। जिस चीज़ को हम मेजर कर रहे हैं, कुछ भी हो सकता है, ऐसी चीज़, ऐसा कोई भी ऑब्जेक्ट, ऐसी कोई भी बॉडी जिसको हम मेजर कर सकते हैं, ठीक है। वो किसके अंदर आती है, physical quantities के अंदर आती हैं। अब इसके बाद देखिएगा, physical quantities है मेनली टू टाइप्स। इसको अगर टाइप की बात करें, टू टाइप्स होते हैं इसके, एक तो fundamental quantity and derived quantities. तो फंडामेंटल जो क्वांटिटीज हैं उसको आप पहले पढ़ चुके हैं, क्लास सिक्स में आपने पढ़ा होगा फंडामेंटल क्वांटिटीज के बारे में अच्छे से। तो फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होती है और ड्राइव्ड क्वांटिटी क्या होती है, तो उनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। फंडामेंटल क्वांटिटी क्या है, जो कि फिजिकल क्वांटिटी है, बेसिक फिजिकल क्वांटिटी है, जो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होती है, does not depend upon other physical quantity, किसी फिजिकल क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड नहीं होती है। लेकिन ड्राइव क्वांटिटी क्या है, ड्राइव क्वांटिटी वो है जो कि डिपेंड करती है वन किसी फिजिकल क्वांटिटी पर, या हो सकता है एक फिजिकल क्वांटिटी पर डिपेंड करें या एक से ज़्यादा फिजिकल क्वांटिटी पर डिपेंड करती हैं, उनको बोला जाता है ड्राइव फिजिकल क्वांटिटी। या बोल सकते हो आपकी ड्राइव की जाती है with the help of fundamental physical quantity. Clear है? तो ये सारी चीजें हैं। अब इसके बाद देखिएगा कि फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी से तो आप जो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है, फिजिकल क्वांटिटीज है, वो आप पढ़ चुके हैं सिक्स क्लास में। लेकिन अब इसमें आप पढ़ेंगे मेनली किसके बारे में, ड्राइव फिजिकल क्वांटिटी के बारे में। किसके बारे में, ड्राइव्ड फिजिकल क्वांटिटी के बारे में, जो कि डिपेंड करती हैं किस पर, फिजिकल क्वांटिटी पर, या बोल सकते हो फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी पर डिपेंड करती हैं। एक या एक से ज़्यादा फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी हो, हो सकती हैं जिससे आप उनको ड्राइव करोगे। तो एक एक करके इनके बारे में समझेंगे, अच्छे से देखेंगे। अगर एग्जाम्पल की बात करें फंडामेंटल क्वांटिटी के क्या एग्जाम्पल होते हैं, जैसे लेंथ, मास हो गया, टेम्परेचर और टाइम, ये सारी जो फिजिकल क्वांटिटी है, ये फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी है, ये सारी आप पहले पढ़ चुके हैं। ड्राइड फिजिकल क्वांटिटी क्या है, ड्राइड में आपका जैसे वॉल्यूम हो गया, एरिया हो गया, डेंसिटी हो गया, स्पीड हो गया, तो ये सारी क्या है आपकी ड्राइव फिजिकल क्वांटिटी है।
तो चलिए बात करते हैं, एक एक करके इनको समझेंगे। सबसे पहले बात करेंगे वॉल्यूम की। क्या होता है वॉल्यूम, देखिएगा। वॉल्यूम क्या है कि अमाउंट ऑफ स्पेस, किसी भी ऑब्जेक्ट का या किसी सब्सटेंस का जितना अमाउंट ऑफ स्पेस है उसने ऑक्यूपाइड कर रखा है उसको बोला जाता है वॉल्यूम। कि कितना अमाउंट ऑफ स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा है किसी भी ऑब्जेक्ट ने या फिर किसी बॉडी ने, उसको बोला जाता है वॉल्यूम। जैसे बात करते हैं कि अगर कोई बॉक्स रखा हुआ है, किसी टेबल पे एक बॉक्स रखा हुआ, मान लो ये टेबल है, यहाँ पर एक बॉक्स रखा हुआ है, ठीक है, तो जो बॉक्स है, बॉक्स ने कितना स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा है वो क्या हो जाएगा, वो इसका वॉल्यूम हो जाएगा। सिमिलरली बात करते हैं, जैसे कि अगर कोई आपका एक गिलास है, गिलास में आपने क्या किया, वाटर को फिल कर दिया, वाटर को आपने पोर किया, तो जो वाटर है उसने कितना स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा है, तो वो उसका क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द वाटर. क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द वाटर हो जाएगा। इसके बाद देखिएगा, जैसा मैंने अभी बताया था वॉल्यूम क्या होता है, एक ड्राइव physical क्वांटिटी है। क्या ड्राइव्ड physical क्वांटिटी है जो कि आपने ड्राइव की है। किसकी हेल्प से ड्राइव करते हैं इसको देखिएगा, किसकी हेल्प से करते हैं, लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट, या बोल सकते हो डेप्थ ऑफ द जो ऑब्जेक्ट है या जो सब्सटेंस है। किससे करते हैं, लेंथ, लेंथ को अगर एल से नोट करें, लेंथ, ब्रेथ एंड हाइट, इसको डेप्थ, कहीं कहीं डेप्थ भी बोला जाता है, तो आप डेप्थ भी हाइट है, हाइट क्या होगी, ऊपर अगर कहीं आप नीचे सरफेस में जाना है तो वो क्या हो जाएगी, डेप्थ, तो हाइट भी हो सकती है, डेप्थ भी हो सकती है, उस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर एक्सप्रेशन की बात करें तो वॉल्यूम ऑफ सॉलिड जो एक्सप्रेस करेंगे आप किसमें करेंगे, मीटर क्यूब में, किसमें, मीटर क्यूब में। क्लियर है। तो इसकी ये क्या हो जाएगी, यूनिट हो जाएगी। कहीं कहीं आपका सेंटीमीटर क्यूब भी मिल सकता है, ठीक है। तो मीटर क्यूब और सेंटीमीटर क्यूब, ये जो एक्सप्रेशन है इसको रिप्रेजेंट करेंगे। अगर कोई भी, अ, वॉल्यूम है, किसी सॉलिड का वॉल्यूम निकालेंगे तो उसको रिप्रेजेंट करेंगे मीटर क्यूब में और सेंटीमीटर क्यूब में, किसी में भी कर सकते हैं, वो डिपेंड करता है क्या दे रखी है उसकी डायमेंशन, लेंथ और ब्रेथ किस में दे रखी है, ठीक है। अगर ये तो सॉलिड की बात हो गई, ठीक है, सॉलिड को किसमें रिप्रेजेंट करेंगे, मीटर क्यूब में या सेंटीमीटर क्यूब में। बात करते हैं कि अगर लिक्विड दे रखा है, अगर लिक्विड दे रखा है तो उसको किसमें, लीटर में क्या करेंगे, एक्सप्रेस किसमें करेंगे, इन लीटर। तो अब ये सारी चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर मीटर क्यूब में करोगे, जैसे कोई अगर बड़ी डायमेंशन दे रखी है, डायमेंशन आपकी क्या है, आपकी जो डायमेंशन है या वॉल्यूम आपका क्या है, थोड़ा बड़ा है ऑब्जेक्ट का, तो मीटर क्यूब में, छोटा है तो सेंटीमीटर क्यूब में। और भी यूनिट्स होती हैं, लेकिन अभी फिलहाल में आपको ये याद रखनी है मीटर क्यूब और सेंटीमीटर क्यूब। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। देखिएगा क्या है कि अब बात करते हैं कि आप अगर मेजरमेंट कर रहे हैं, वॉल्यूम का मेजरमेंट कर रहे हैं, किसी रेगुलर बॉडी का मेजरमेंट कर रहे हैं, ठीक है, volume of the regular body. तो रेगुलर बॉडी क्या होती है, रेगुलर बॉडी का मतलब क्या है कि जैसे कि हमारा कोई अगर बुक हो गई, कंटेनर है, कोई ब्लॉक हो गया, या मान लो ब्रिक्स हो गई, है ना, तो उसका मतलब क्या है कि जो डायमेंशन है आपको दे रखी है, है ना। रेगुलर बॉडी का मतलब जो डायमेंशन उसकी क्या है, क्लियर है, ठीक है।
जब मान लो कि आपकी अगर ब्रिक दे रखी है तो ब्रिक कैसी होती है, इस तरह से आपने देखा है ब्रिक होती है जिसमें कि आप हाइट और इसकी लेंथ और ब्रेथ क्लियरली आप फाइंड कर सकते हैं कि इसकी लेंथ क्या है, हाइट क्या है, ब्रेथ क्या है। मीन्स जो बॉडी है उसकी रेगुलर शेप है, आपकी डेफिनेट शेप है, तो डेफिनेट शेप की वजह से डेफिनेट उसकी, अ, जो लेंथ और ब्रेथ है, हाइट आप क्लियरली उसको फाइंड कर सकते हैं। तो उसकी हेल्प से आप जो वॉल्यूम है रेगुलर ऑब्जेक्ट का क्लियरली फाइंड कर सकते हैं। तो क्या है कि किससे फाइंड करेंगे, बाय the using formula. किससे, फॉर्मूला से। जैसे मान लो क्यूब दे रखा आपका, तो क्यूब आपने देखा होगा कि ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जिसकी जो साइड होती है सारी सेम रहती हैं। साइड क्या रहती हैं, इक्वल साइड रहती हैं, साइड इक्वल रहती हैं। मीन्स अगर आपका क्यूब दे रखा है तो क्यूब की साइड क्या रहती है, जैसे ये यहाँ पर बना हुआ है, इसको आप समझ सकते हैं, देख सकते हैं क्लियरली, ये क्या है, क्यूब है जिसकी ऑल साइड है क्या है, इक्वल है। अगर आपको वॉल्यूम फाइंड करना है तो with the help of the formula find कर सकते हैं। कैसे, साइड क्या है इसकी, length, length into length into length, क्या है, तीनों जो साइड है आपकी क्या है, सेम है, इक्वल है। इस तरह से आप volume of the cube find कर सकते हैं। अगर बात, आ, बात करते हैं क्यूबाइड की, तो क्यूबाइड जैसे ये बना हुआ है, इसको आप देख, देखिएगा यहाँ पर, ये आपका क्या है, क्यूबाइड है। तो क्यूबाइड का जो वॉल्यूम है आप फाइंड कर सकते हैं। कैसे, क्योंकि जो साइड होती है वो डिफरेंट डिफरेंट होती है, length into breadth into height. तो इस तरह से जो वॉल्यूम है क्यूबाइड का आप फाइंड कर सकते हैं। मल्टीप्लाई किसका करना है आपका, लेंथ ब्रेथ एंड हाइट, तीनों का मल्टीप्लाई करिए और इस तरह से फॉर्मूला का यूज करके आप क्यूबाइड का जो वॉल्यूम है वो फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, कुछ और देखिएगा, जैसे कि बात करते हैं कि अगर वॉल्यूम है, मान लो कि आप, आप, अ, वॉल्यूम फाइंड कर रहे हैं, कोई ऑब्जेक्ट है, अगर आपने फाइंड किया, मान लो कि अगर क्यूब दे रखा है, जैसे क्यूब दे रखा है, आपने वॉल्यूम फाइंड किया, ये क्या है, वॉल्यूम, ठीक है, ऑफ क्यूब, क्यूब है, तो क्या हो जाएगा, L into L into L. अगर जो लेंथ है आपकी, जो लेंथ है क्यूब की, जो साइड है क्यूब की, वो किसमें दे रखी है, मीटर में दे रखी है, तो आपका जो वॉल्यूम है क्यूब का किसमें आएगा, मीटर क्यूब में। अगर सेंटीमीटर में दे रखी है तो सेंटीमीटर क्यूब में आएगा। ठीक है, कैसे, क्योंकि ये भी मीटर, ये भी मीटर, ये भी, तीनों का मीटर मीटर मल्टीप्लाई हुआ, मीटर क्यूब आ जाएगा, सेंटीमीटर है सेंटीमीटर क्यूब आ जाएगा। चलिए ये क्वेश्चन समझते हैं इस चीज को, एक, अ, यहाँ पर एग्जाम्पल दे रखा है उसको समझते हैं कि अगर क्यूब दे रखा है, क्यूब की एक साइड दे रखी है 1 metre, then find the volume of the cube, तो क्या हो जाएगा, 1 इंटू वन इंटू वन। अब ये सारी क्या है, यह सारी क्या है, मीटर में है, तो 1 मीटर क्यूब, इस तरह से इसका वॉल्यूम आ जाएगा। मान लो क्यूबाइड का आपको वॉल्यूम फाइंड करना है, जिसमें दे रखा है 4 मीटर साइड दे रखी है, उसकी लेंथ दे रखी है 4 मीटर, वो ब्रेथ दे रखी है 2 मीटर, हाइट दे रखी है 1 metre, then find the volume of the volume of the cuboid. तो क्यूबाइड का वॉल्यूम फाइंड करना है तो वॉल्यूम कैसे फाइंड करोगे, वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड क्या हो जाएगा, 4 मीटर लेंथ टू मीटर इसकी ब्रेथ हो जाएगी and height one metre. Multiply करिए, फोर टू जा एट, एट वन जा एट, तो क्या आ जाएगा एट मीटर क्यूब। ठीक है, तो इस तरह से वॉल्यूम फाइंड हो जाएगा किसका, क्यूबाइड का। तो आपको क्या करना है, length into breadth into height तीनों का मल्टीप्लाई कर देना और जो यूनिट है उसका भी मल्टीप्लाई होगा, इस वजह से एट मीटर क्यूब इसका आंसर आ जाएगा। चलिए बात करते हैं एक क्वेश्चन और देखिएगा, जैसे दे रखा है ये क्यूब दे रखा है यहाँ पर, ठीक है, क्यूब दे रखा है, इसकी जो लेंथ है फोर मीटर दे रखी है। तो अब आपको वॉल्यूम फाइंड करना है तो क्या हो जाएगा, four metre into four metre into four metre, तो क्या होगा four into four into four कितने होगा, सिक्सटी फोर एंड मीटर क्यूब। तो इस तरह से इसका वॉल्यूम आ जाएगा क्यूब का। Now again दे रखा है वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड, यहाँ पे एक क्यूबाइड दे रखा है, उसका वॉल्यूम आपको फाइंड करना है। तो वॉल्यूम क्या होता है, length into breadth into height. ठीक है, इसमें क्या दे रखा है, लेंथ दे रखी है सिक्स मीटर, लेंथ कितनी दे रखी है सिक्स मीटर, इसके बाद ब्रेथ कितने दे रखा है फोर मीटर, हाइट कितनी दे रखी है थ्री मीटर। Now multiply करिएगा तो four into six into three क्या आएगा आपका सेवेंटी टू मीटर क्यूब। ये इसका क्या हो जाएगा वॉल्यूम ऑफ the cuboid. तो इस तरह से आप डायरेक्टली फाइंड कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, L into V into H means length breadth and height, क्या है वॉल्यूम ऑफ द क्यूबाइड। इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं volume of cube and cuboid दोनों का। चलिए आप बात करते हैं कि concept of unit volume. Unit volume क्या होता है इसको समझिए, ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा ध्यान समझिए। यूनिट वॉल्यूम जो कॉन्सेप्ट है यूनिट वॉल्यूम का उसका समझिएगा। तो यूनिट वॉल्यूम क्या है कि अगर आप यूनिट वॉल्यूम से अगर, अ, वॉल्यूम फाइंड करना चाह रहे हैं किसी भी ऑब्जेक्ट का, किसी रेगुलर ऑब्जेक्ट का, तो आप क्लियरली फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड करेंगे? यूनिट वॉल्यूम क्या होता है? Unit volume is defined as the space occupied by one unit of the object. एक यूनिट जो ऑब्जेक्ट का एक यूनिट है उसने कितना स्पेस ऑक्यूपाइड कर रखा है वो उसका क्या होता है, यूनिट वॉल्यूम होता है। चलिए इसको समझते हैं, फिगर समझते हैं, ये आपको क्लियर हो रहा होगा, नहीं हो रहा तो मैं इसको दोबारा बनाता हूँ। देखिएगा ये जैसे बना, बनाया मैंने, ये सॉरी थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, हाँ अब देखिएगा क्या किया मैंने, यहाँ पर ये बॉक्स बनाया, ठीक है, ये बना हुआ है, यहाँ से इसको डिवाइड कर दिया, यहाँ से डिवाइड कर दिया, ठीक है, थोड़ा सा क्लियर नहीं बनेगा, देखिएगा ये बन गया। तो अब ये बॉक्स, ये जो बॉक्स आपने उठाया, ये वाला बॉक्स उठाया, ये आपका क्या हो जाएगा, वन यूनिट वॉल्यूम। क्या हो जाएगा, one unit volume, one unit of the object, ये हो जाएगा इसका। एक यूनिट मीन्स एक आपने बॉक्स इसको जब, आ, आपने क्या किया, इसको डिवाइड किया इक्वल पार्ट में, one two three four five six seven eight nine, तो नाइन इक्वल पार्ट है, एक पार्ट आपने क्या किया, इसका वॉल्यूम निकाल लिया। तो ये होता है इसका जो एक पार्ट का वॉल्यूम है वो आपका क्या हो जाएगा, unit volume, means space occupied by one unit of the object. ये इसकी क्या है, वन यूनिट है जिसने कि स्पेस ऑक्यूपाइड कर रखा है, उसको बोलेंगे यूनिट वॉल्यूम। तो इसको फिगर से भी आप समझ सकते हैं, फिगर दे रखा है, ये जो यहाँ पर कलर्ड हो रहा, अ, हुआ है इसको बोलेंगे यूनिट वॉल्यूम।
ठीक है, अब इस मेथड से आप वॉल्यूम कैसे फाइंड करेंगे देखिएगा कि क्या है कि जो स्मॉल यूनिट है उसका वॉल्यूम कितना है आपने फाइंड कर लिया, ऑब्जेक्ट की जो स्मॉल यूनिट है उसका आपने वॉल्यूम फाइंड कर लिया। ठीक है, अब देखिएगा कितनी यूनिट, टोटल यूनिट कितनी है, one two three four five six seven eight nine, total कितनी है नाइन। मीन्स जितनी टोटल यूनिट है उसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, पूरे के पूरे जो ऑब्जेक्ट है उसका वॉल्यूम आ जाएगा। एक बार और समझ के ध्यान से, क्या है कि अगर वॉल्यूम आपको ऑब्जेक्ट का फाइंड करना है तो एक यूनिट का आपने वॉल्यूम फाइंड कर लिया, मान लो एक यूनिट का वॉल्यूम कितना आया, ए स्क्वायर, सॉरी माफ कीजिएगा ए क्यूब, क्या आया, ए क्यूब आया। तो एक यूनिट का जो वॉल्यूम है कितना आया, ए क्यूब। अब टोटल जो यूनिट है कितनी है, मान लो एन है, तो एन का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, ए क्यूब इंटू एन, ये क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द ऑब्जेक्ट. क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ द ऑब्जेक्ट. चलिए इसको एग्जांपल समझते हैं। एक एग्जांपल दे रखा है यहाँ पर, देखिएगा, दे रखा है ब्रिक, ये brick is made up of nine cube, एक नाइन क्यूब से बन रही है brick, and each cube has a volume of one centimetre cube. एक जो इसका एक सिंपल यूनिट है, जो आप यूनिट बोल रहे हो, ईच क्यूब की बात कर रहे हैं, तो क्यूब का जो वॉल्यूम है कितना है, one metre cube, sorry one centimetre cube है, और टोटल जो क्यूब है वो क्या है, नाइन है, तो क्या हो जाएगा नाइन इंटू वन, तो क्या हो जाएगा नाइन सेंटीमीटर क्यूब। देखिएगा कुछ थोड़ा सा मैं कभी-कभी इसमें मिस्टेक हो जा रही है क्योंकि क्लियर मुझे भी नहीं दिख रहा है, मुझे भी बहुत प्रॉब्लम हो रही है इसको बनाने में, क्योंकि सारी चीज़ें इतनी क्लियर हमको नहीं दिख रही हैं। हो सकता है आपकी आई साइड, आप यंग हैं, आपकी आई साइड इतनी स्ट्रांग हो, लेकिन मेरी आई साइड भी इतनी स्ट्रांग नहीं है, इस वजह से थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है इसमें। मैं कहीं कहीं कुछ, लेकिन मैं करेक्ट कर देता हूँ, ऐसी बात नहीं है, लेकिन आप भी थोड़ा सा इसको मैने-, अ, मैनेज करिएगा, समझिएगा चीज़ों को, क्योंकि चीज़ें समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर चीज़ें समझ में आ गई तो आप कोई भी क्वेश्चन हो, किसी बुक से भी पढ़ रहे हैं, आपका कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं। तो आप चीज़ों को समझिएगा, बाकी सब छोड़ दीजिएगा। तो क्या है कि जो ब्रिक है, ब्रिक किससे बनी हुई है, नाइन क्यूब से मिलके बनी हुई है, नाइन क्यूब से मिलके बनी हुई है। अब जो ईच क्यूब का जो वॉल्यूम है कितना है, वन सेंटीमीटर क्यूब है। तो नाइन क्या है, नाइन आपकी टोटल क्यूब है, और एक जो क्यूब है उसका वॉल्यूम कितना है, वन सेंटीमीटर क्यूब। तो वन सेंटीमीटर क्यूब में नाइन का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, नाइन सेंटीमीटर क्यूब। टोटल जो वॉल्यूम है वो आपका आ जाएगा। अब बात करते हैं, देखिएगा volume of the irregular body. अब इरेगुलर बॉडी का आपको वॉल्यूम फाइंड करना है, तो इरेगुलर बॉडी का मतलब क्या है, ऐसी बॉडी जिसका कोई रेगुलर शेप नहीं होता है, डेफिनेट शेप नहीं होता है, तो इनको बोला जाता है इरेगुलर बॉडी। अब जैसे कि बात करते हैं, स्टोन बना हुआ है यहाँ पर, स्क्रू है, की वगैरह बनी है, तो ये क्या इरेगुलर है, ना तो इसका कोई डेफिनेट शेप है और ना ही इरेगुलर कोई शेप है, कोई भी इसका इरेगुलर जो रेगुलर शेप है वो नहीं है, मीन्स डेफिनेट शेप नहीं है। तो अब इस केस में आपको क्या करना है, ना ही इसका आप लेंथ फाइंड कर सकते हैं और ना ही आप ब्रेथ फाइंड कर सकते हैं, ना ही हाइट फाइंड कर सकते हैं क्लियरली। तो ये क्या है, मतलब कुछ ना कुछ हो सकता है आपको प्रॉब्लम हो जाए इसमें।
तो इस केस पर आप क्या करोगे, फॉर्मूला आप अप्लाई नहीं कर सकते। क्या कर सकते, अगर आपको वॉल्यूम फाइंड करना है इरेगुलर ऑब्जेक्ट का, तो उस केस पे आप डायरेक्टली फॉर्मूले में पुट करके उसका वॉल्यूम फाइंड नहीं कर सकते। तो इस केस पे आपको क्या करना है, इस केस पे आपको क्या करना है, उस, जो पॉइंट है उसको ध्यान रखिएगा कि आपने क्या लिया, एक गिलास आपको बीकर ले लेना है, जार ले लेना है, ठीक है। कैसे करते हैं, तो जब उसको कोई भी ऑब्जेक्ट है, इसमें क्या वाटर को आपने फिल्ड कर रखा ऊपर तक, तो जब ऑब्जेक्ट को इसमें प्लेस करेंगे तो कुछ ना कुछ वाटर डिस्प्लेस्ड होगा। जो जितना वाटर डिस्प्लेस्ड हुआ वो उसका क्या हो जाएगा, उस ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, उस ऑब्जेक्ट का वॉल्यूम हो जाएगा। चलिए इस चीज़ को एक एक्टिविटी के हेल्प से समझते हैं। देखिएगा, एक्टिविटी की हेल्प से समझते हैं। अब जो वॉल्यूम है आपका किसमें आएगा ये भी देख लीजिए, आपका लीटर में या फिर मिली लीटर में आएगा, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। किसमें आएगा, लीटर या फिर मिली लीटर में आएगा। अब वो कि, किसमें यूज करते हैं, वो ग्रेजुएटेड सिलेंडर होता है या फिर बीकर होता है, उसमें हम इसका यूज करते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर कि आप एक्टिविटी से इसको समझेंगे कि किस तरह से जो वॉल्यूम है इरेगुलर बॉडी का आप फाइंड करेंगे। तो देखिएगा क्या किया आपने, एक, एक इरेगुलर ऑब्जेक्ट लिया और साथ में आपने क्या लिया, एक ग्रेजुएटेड सिलेंडर लिया या फिर बीकर लिया। उसमें पहले तो आपने वाटर को फिल्ड कर दिया। यहाँ पर आप समझिएगा ये बीकर है, थोड़ा सा अपना कंसल्टेशन बना के रखिएगा, ये क्या है, बीकर है। इसमें क्या किया, वाटर को आपने फिल्ड कर दिया, वाटर को फिल्ड किया। अब आप उसकी रीडिंग चेक करिएगा। मान लो जो रीडिंग है इनिशियल क्या आती है, फिफ्टी एम एल आती है। यहाँ पर देख सकते हैं आप क्या है कि इनिशियल जो रीडिंग है फिफ्टी एम एल आई है। मीन्स जब आपने जो बीकर है, जो ग्रेजुएटेड सिलेंडर है, उसमें वाटर को फिल्ड किया, उस टाइम जो आपकी इनिशियल रीडिंग थी फिफ्टी एम एल आई है, फिफ्टी मिली लीटर आई है। उसके बाद आपने क्या किया, एक स्टोन है, इरेगुलर ऑब्जेक्ट है, उसको आपने क्या किया, उसका जो वॉल्यूम है वो फाइंड करना था, उसको आपने थ्रेड से क्या किया, उसने थ्रेड से आपने टाइट किया, बांधा उसे, और इसके बाद इसमें डिप कर दिया, इसके अंदर उसे डिप कर दिया। जैसे अंदर उसमें आप इसको डाल देंगे, इससे जो स्टोन को डालेंगे तो क्या होगा, वाटर कुछ ना कुछ डिस्प्लेस्ड होगा। तो फाइनल जो रीडिंग आएगी, मान लो फाइनल रीडिंग आई आपकी फिफ्टी, फिफ्टी थी इनिशियल और आपकी फाइनल रीडिंग आई है एट्टी एम एल। कितनी आई है, एट्टी एम एल। तो एट्टी एम एल आपकी क्या फाइनल रीडिंग आई है। अब आपको क्या करना है, अगर ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का अगर वॉल्यूम फाइंड करना है तो जैसे आपने ऑब्जेक्ट डाला, वाटर क्या हुआ, डिस्प्लेस्ड हुआ, वाटर क्या हुआ, डिस्प्लेस्ड हुआ। जितना वाटर आपका डिस्प्लेस्ड हुआ वो क्या होगा, उसके ऑब्जेक्ट के वॉल्यूम के इक्वल होगा। कैसे, अब आप जो वॉल्यूम आएगा वो क्या होगा, उसका difference, volume of the stone क्या आएगा कि 80 माइनस फिफ्टी। जब आप डिफरेंस निकालोगे दोनों रीडिंग का तो आपका वॉल्यूम निकल के आएगा, किसका, स्टोन का वॉल्यूम निकल के आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप with the help of the graduated cylinder या बीकर की हेल्प से आप इरेगुलर बॉडी का वॉल्यूम फाइंड कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो इस, इस तरह से आप वॉल्यूम फाइंड कर सकते हैं। अब देखिएगा ये कॉन्सेप्ट है कहाँ से आया, ये क्या बेस है कि आपने जो ऑब्जेक्ट डाला वाटर डिस्प्लेस्ड हुआ और जो वाटर जितना डिस्प्लेस्ड हुआ उसका वॉल्यूम हो जाएगा ऑब्जेक्ट का। ये अपने नाम सुना होगा शायद, आर्किमिडीज सर। ये आर्किमिडीज एक मैथमेटिशियन थे, ये ग्रीक के मैथमेटिशियन थे। इन्होंने क्या डिटरमाइन किया था इस जो प्रिंसिपल को, उन्होंने इसका एक प्रिंसिपल दिया था, इस एक्सपेरिमेंट को किया था। तो इन्होंने क्या बोला था कि अगर कोई भी बीकर है, कोई भी बीकर है, अगर उसमें कोई भी ऑब्जेक्ट डालेंगे, तो इन्होंने एक बाकायदा जो एक्सपेरिमेंट उसे किया था, तो जितना वाटर डिस्प्लेस्ड होगा, जो वाटर डिस्प्लेस्ड हुआ, जो वाटर डिस्प्लेस्ड हुआ वो किसके इक्वल होगा, वॉल्यूम ऑफ द जो ऑब्जेक्ट इसमें प्लेस्ड किया है। ये जो प्रिंसिपल है इसको बोला जाता है आर्किमिडीज प्रिंसिपल। क्या है? आर्किमिडीज प्रिंसिपल है। इसके बेसिस पर आप किसी भी इरेगुलर बॉडी का आप वॉल्यूम आप फाइंड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें, ये जो प्रिंसिपल आप इसको याद रखिएगा, क्या है? आर्किमिडीज प्रिंसिपल। क्लियर है? अब बात करते हैं देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट की। अगर आपको वॉल्यूम फाइंड करना है किसका? लिक्विड का। अब देखिएगा लिक्विड का अगर आपको वॉल्यूम फाइंड करना है तो लिक्विड क्या है? फ्लूइड है। लिक्विड क्या होते हैं? फ्लूइड्स होते हैं। इसका कोई डेफिनेट शेप नहीं रहता है। लिक्विड का भी कोई डेफिनेट शेप नहीं रहता है। जिस कंटेनर में, जिस भी कंटेनर में आप उनको पोर्ट करेंगे, जिस कंटेनर में आप उनको डालेंगे, उसी की शेप को क्या कर लेते हैं? ऑकर कर लेते हैं। ठीक है, उसी के शेप, शेप को क्या कर लेते हैं? टेक कर लेते हैं। जिस कंटेनर में आपने डाला उसकी शेप को क्या कर लेते हैं? टेक कर लेते हैं। मान लो आपने कोई भी बीकर में डाला तो उसी बीकर की शेप को क्या कर लेते हैं? वो टेक कर लेते हैं, जो आपके लिक्विड होते हैं। क्लियर है? तो अब आप कैसे फाइंड करोगे उसका वॉल्यूम, आप कैसे फाइंड करोगे लिक्विड का? तो आपको क्या करना है, एक मेजरिंग जार लेना है। क्या लेना है? एक मेजरिंग जार लेना है, या फिर आपको एक ग्रेजुएटेड, अ, सिलेंडर लेना है। ग्रेजुएटेड सिलेंडर हो गया या फिर ग्रेजुएटेड बीकर हो गया, तो आप उनको लेके उसमें उसको पोर्ट कर देंगे और जो उसकी शेप होगी उसी को शेप को टेक कर लेंगे और इस तरह से आप वहाँ पर जो रीडिंग होती है उससे आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितना उसका वॉल्यूम है। अब देखिए इन चीज़ों को जो वॉल्यूम है निकालने से पहले आपको कुछ पॉइंट्स में जो कुछ टर्म्स हैं उनको क्लियर कर देता हूँ। जैसे बात करते हैं कैपेसिटी। कैपेसिटी क्या होती है? ये क्या होता है कि टोटल जो वॉल्यूम रहता है, टोटल वॉल्यूम अवेलेबल या टोटल जो स्पेस अवेलेबल, जितना स्पेस हमारा अवेलेबल रहता है किसी भी कंटेनर में, उसको बोलते हैं उसकी कैपेसिटी। क्या बोलते हैं? उसकी कैपेसिटी बोलते हैं। मीन्स आप बोल सकते हैं inner volume of the container. जैसे कि अभी आप, अ, बात कर रहे थे यहाँ पर, एक सिलेंडर आपका जार है या आपका कोई कंटेनर है, मेजरिंग जार है, तो उसमें कितना उसका इनर वॉल्यूम है उसको क्या बोला जाता है? कैपेसिटी ऑफ the capacity बोला जाएगा किसका? उसी कंटेनर की। जैसे एक कंटेनर है उसमें कितना इनर उसका वॉल्यूम है वो उसकी क्या होगी? कैपेसिटी होगी। जैसे मान, मान लो बात करते हैं कि एक बकेट है, बकेट में वाटर फिल्ड है, पानी फिल्ड है, मीन्स 15 लीटर वाटर फिल्ड है, तो 15 लीटर का मतलब क्या है? उस बकेट की जो कैपेसिटी है कितनी है? 15 लीटर की है। ठीक है, अगर बकेट में आप 15 लीटर ही पानी फिल कर सकते हैं तो वो क्या है? उसकी कैपेसिटी है 15 लीटर वाटर, उसकी क्या है? कैपेसिटी है 15 लीटर। क्लियर है? तो ये सारी चीज़ें मेनली जब हम, अ, वॉल्यूम फाइंड करेंगे, लिक्विड का वॉल्यूम फाइंड करेंगे तो वो किसमें आएगा? आप तो लीट, या तो लीटर में आएगा या फिर मिली लीटर में आएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ तक अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है, किसी भी टाइप की प्रॉब्लम है, आप कमेंट करिएगा। कोई भी प्रॉब्लम है आप कमेंट करिएगा, विदाउट कोई हेजिटेशन आप कमेंट करिएगा, मैं उसका जरूर रिप्लाई दूंगा। लेकिन आप पूरा पेशेंस बना के रखिएगा। अगर चीज़ें नहीं क्लियर हो रही हैं तो बार-बार आप रिपीट करिएगा, चीज़ों को देखिएगा, समझिएगा, तब जाके क्लियर होगी।
ठीक है, ये नहीं कि मैंने एक बार अगर वीडियो बनाया आपने एक बार देख लिया, कुछ नहीं समझ में आ रहा तो आपने बंद कर दिया। देखिए चीज़ें समझिएगा, अगर चीज़ें नहीं क्लियर हो रही हैं, आपको नहीं समझ में आ रही तो पॉज करिए, बंद कर दीजिएगा। आप जब टाइम मिले, आपको फ्री हो, तब आप देखिएगा, क्योंकि जब आपका माइंड फ्रेश होगा तभी चीज़ें आपको क्लियर होंगी, समझ में आएंगी। तो देखिएगा, बात करते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट है। अब रिलेशन की बात करते हैं कि लीटर, मिलीलीटर और centimetre cube and metre cube में क्या रिलेशन होता है। इस रिलेशन को आप समझिएगा, अगर ये रिलेशन आपको समझ में आ गया तो कोई भी जो न्यूमेरिकल्स होते हैं, जो फॉर्मूले बेस जो न्यूमेरिकल आते हैं, तो आप उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए एक चीज़ आपको याद रखनी कि वन मीटर क्यूब इक्वल टू क्या होता है, वन मीटर क्यूब, ये वन मीटर क्यूब में क्या होता है, वन थाउजेंड लीटर। क्या होता है, वन थाउजेंड लीटर। इस जो एक्सप्रेशन इसको आपको याद रखना है, one metre cube equal to one thousand litre, इसको आपको याद रखना है। वन मीटर क्यूब में कितना होता है, वन थाउजेंड लीटर। अब देखिएगा कि अब आपको क्या करना है, इसमें जो रिलेशन है उसको किसमें रिलेशन बनाना है, मिलीलीटर में, सेंटीमीटर क्यूब में और मीटर क्यूब में। तो वन मीटर क्यूब है, अब वन मीटर क्यूब का मतलब क्या है, one metre into one metre into one metre, यही है ना। अब मीटर को आप सेंटीमीटर में चेंज कर सकते हो, one metre equal to hundred centimetre होता है, कितना होता है, हंड्रेड सेंटीमीटर। तो hundred centimetre, hundred centimetre into hundred centimetre, ठीक है, तो इस तरह से आ जाएगा। अब जब आप मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, कितनी जीरो आएंगी आपका, ten zero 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 and zero zero centimetre cube, means क्या आएगा, टेन लाख आएगा। तो अब जो यहां से आपने कैलकुलेट कर रहे थे, आपने मीटर को किसमें चेंज कर दिया, सेंटीमीटर क्यूब में चेंज कर दिया, मीटर क्यूब के सेंटीमीटर क्यूब में चेंज कर दिया। तो यहां से अब क्या आएगा, अब एक बार आप इसको देख लीजिए क्या आया, टेन लाख सेंटीमीटर क्यूब किसके इक्वल आया, वन मीटर क्यूब, या आप बोल सकते हैं वन थाउजेंड लीटर के। अब इसको मैं लिख रहा हूं तो देखिएगा, इसको मैं साफ करके दोबारा लिख रहा हूं, समझना ध्यान से। तो क्या आ गया आपका, one metre cube, one metre cube, या बोल सकते हैं आप टेन लाख, ठीक है, ten lakh centimetre cube equal to किसके आया इक्वल। अब जो इक्वल टू आ रहा है किसके इक्वल आ रहा है, आपने अभी निकाला था ten sorry one thousand litre, किसके वन थाउजेंड लीटर के आ गया। तो अब आप क्या कर सकते हैं, इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं, थ्री जीरो किससे कैंसिल आउट हो जाएंगे, इसकी थ्री जीरो से कैंसिल आउट हो जाएंगे। कितनी बची है आपकी, थ्री जीरो बची है। तो अब आप लिख सकते हैं कि वन लीटर इक्वल टू क्या हो सकता है, वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। तो ये भी एक्सप्रेशन आपको याद रखना है। तो दो हो गए आपके, एक तो क्या है कि वन मीटर क्यूब में कितना होता है, वन थाउजेंड लीटर, ठीक है, और इसके बाद सेकंड क्या आ गया, वन लीटर में कितना होता है, वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। तो दोनों ही एक्सप्रेशन आपको याद रखने हैं। क्या करने हैं, दोनों एक्सप्रेशन आपको याद रखने हैं। तो ये सारी चीजें हो गई। अब इसके बाद इस एक्सप्रेशन को मैं दोबारा लिख रहा हूं, इसको समझिएगा। One litre cube, sorry one litre equal to one thousand centimetre cube है। तो इसको मैं दोबारा लिख रहा हूं, देखिएगा क्या है कि वन लीटर इक्वल टू क्या है, वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। तो वन लीटर क्या है, वन लीटर में कितने एम एल होते हैं, कितने मिलीलीटर होते हैं, वन थाउजेंड मिलीलीटर। तो वन थाउजेंड मिलीलीटर कितना हो जाएगा, वन थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। तो ये भी आ गया। अब इसका मतलब क्या है, थ्री जीरो थ्री से कैंसिल आउट हो जाएंगी, one M L equal to क्या आ जाएगा, वन सेंटीमीटर क्यूब। तो तीन एक्सप्रेशन आपकी आ गई, एक तो ये है, ठीक है। अब तीनों एक्सप्रेशन को मैं एक बार में एक बार में लिख दे रहा हूँ, सारी जो जो रिलेशन है, डेरिवेशन है, इस तरह से आप कर सकते हैं। अब एक बार में लिख दे रहा हूँ क्या क्या आया था कि one metre cube equal to क्या है, वन थाउजेंड लीटर। एक तो एक्सप्रेशन ये आपको याद रखनी है, बिल्कुल काफी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखनी है। अब इसके बाद क्या आया था आपका, अब नेक्स्ट देखिएगा क्या आया था, आपने क्या निकाला था, one litre equal to one litre equal to one thousand centimetre cube, ये भी आया था आपका। सेकंड ये थी। थर्ड क्या आया था आपका, one M L equal to one centimetre cube. तो तीनों ही एक्सप्रेशन आपको याद रखनी है। फर्स्ट क्या है, one metre cube equal to one thousand litre और one litre equal to one thousand centimetre cube, one M L equal to one thousand centimetre cube. ये तीनों ही एक्सप्रेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो रिलेशन है, क्वेश्चन आएगा, ऐसा क्वेश्चन जरूर आपको देखने को मिलेगा पेपर में, तो आपको ये सारी चीज़ें तीनों याद रखनी है। इसका जो डेरिवेशन है उसको भी याद रखना है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के, देखिएगा मेजरिंग डिवाइस फॉर लिक्विड। अगर आपको लिक्विड को मेजर करना है तो किस तरह से करते हैं। देखिए कॉमर्शियल जो पर्पज है, आपने देखा होगा मिल्कमैन दूध वाले को देखा होगा, दूध देने आता है तो वो मेजरिंग कैन यूज करता है, जिसकी कैपेसिटी अलग अलग टाइप की कैन होती हैं कि हंड्रेड एम एल की हो सकती है, टू हंड्रेड एम एल की हो सकती है, फाइव हंड्रेड एम एल की होती है उसके पास, या फिर वन एम एल वन लीटर की हो सकती है। तो ये सारी जो कैन है डिफरेंट डिफरेंट मेजरमेंट वो करता है। आपने देखा होगा मिल्कमैन छोटी छोटी बड़ी बड़ी कैन रखता है। लेकिन क्या है कि ये क्या है कि जो आप मेजर कर रहे हैं, लेकिन अगर मान लो आपको, आपके पास क्या है टू हंड्रेड एम एल की कैन है, तो अगर आपको हंड्रेड एम एल निकालना है तो आप नहीं निकाल सकते, उससे मेजरमेंट नहीं कर सकते हैं। तो जो आपकी कैन है, जिस जितनी कैपेसिटी की कैन है उतनी ही आप उसमें जो वॉल्यूम है वो फाइंड कर सकते हैं, उतना ही आप लिक्विड को फाइंड कर सकते हैं, उतना ही मेजर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर कोई भी किसी भी तरह का अगर आपको मेजरमेंट करना है तो किससे किससे निकालेंगे आप। आपके पास ग्रेजुएटेड कैन होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, ग्रेजुएटेड कैन होनी चाहिए, या फिर सिलेंडर होना चाहिए, ठीक है, सिलेंडर या फिर ग्रेजुएटेड बीकर होना चाहिए। इसकी हेल्प से आप मेजरमेंट कर सकते हैं, कोई भी मेजरमेंट कर सकते हैं, छोटा हो बड़ा हो। किस तरह से करते हैं देखिएगा। हाँ, तो क्या है कि उसमें मार्किंग होती है, जैसे आपका ये ग्रेजुएटेड सिलेंडर है, बीकर है, उसमें क्या मार्किंग होता है, साइड में क्या होता है, साइड में मार्किंग होता है, मिलीलीटर या फिर लीटर में मार्किंग होता है। तो उस हिसाब से जैसे ये दे रखा आपका क्या है, ये एक आपका मेजरिंग डिवाइस है, जिसकी हेल्प से ये यहाँ पर देखिएगा, ये आपकी क्या है, मेजरिंग डिवाइस है। इसकी हेल्प से आप क्या कर रहे हैं, ये मेजरिंग डिवाइस है, ठीक है, इसकी हेल्प से आप क्या कर रहे हैं कि जो कैपेसिटी है या आपने जो उसमें फिल्ड किया है, जो आपका लिक्विड है, उसका आप देख रहे हैं कि कितना उसका वॉल्यूम है, उसको आप फाइंड कर रहे हैं। तो क्या है कि रीडिंग इसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं मार्किंग होती है उसकी साइड में, साइड में क्या होती है, मार्किंग होती है, मिलीलीटर और लीटर में मार्किंग होती है। तो ईजिली आप उसकी जो एक्यूरेट रीडिंग है उसको आप फाइंड कर सकते हैं, कितना उसका लेवल है लिक्विड का, उससे आप एक्चुअल जो रीडिंग है वो फाइंड कर सकते हैं। ये बेसिकली आप एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए जो अगर वॉल्यूम आपका है उसका आपको एक्यूरेट मेजरमेंट करना है, वो जैसे लेबोरेटरी वगैरह में आपका हो सकता है आप लेबोरेटरी में जाते होंगे, तो लेबोरेटरी वगैरह में आप क्लियर जो वॉल्यूम है, एक्यूरेट वॉल्यूम है, एक्यूरेट वॉल्यूम आप फाइंड करेंगे किसकी हेल्प से, ये बीकर की हेल्प से। किसकी हेल्प से, बीकर की हेल्प से, ग्रेजुएटेड बीकर या फिर सिलेंडर की हेल्प से। तो देखिएगा इसमें कुछ चीजें हैं आपको मैं बता दे रहा हूं। जैसे कि आपने कोई फील्ड किया, आपने वाटर फील्ड किया, तो वहां पर क्या होता है, मान लो ये बीकर है, ठीक है, ये बीकर है, समझना ध्यान से, ये बीकर है, आपने इसमें वाटर फिल्ड किया, ये क्या है, ग्रेजुएटेड बीकर है, यहाँ पर आपकी रीडिंग बनी हुई है। तो क्या होता है, जैसे वाटर फिल करेंगे इस तरह से स्पेस बनता है, है ना, जो सरफेस है ये कर्व सरफेस फॉर्म होता है, स्लाइटली कर्व रहता है। तो अब वहां पर आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको यहां पर मेजरमेंट नहीं करना है, ये वाली रीडिंग नहीं देखनी है। अगर आपने ये रीडिंग देख ली तो वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, बिल्कुल रॉन्ग हो जाएगा। आपको क्या देखना है, ये वाली रीडिंग देखनी है। यहां पर जो लोअर सरफेस है इसका, जो लोअर सरफेस होता है, जो बॉटम पे है, बॉटम कर्व है आपका, वहां पर आपको रीडिंग देखनी है क्या रीडिंग है, तो वही आपका क्या होगी, एक्चुअल आपका वॉल्यूम होगा, वही आपका एक्चुअल रीडिंग होगी। तो आपको ऊपर नहीं देखना, ना ही बीच में देखना, नहीं आप बीच में देखने लगो, वो नीचे जो सरफेस है आपका बॉटम कर्व है वहां पर आपको देखना है, हॉरिजॉन्टल लाइन, एक हॉरिजॉन्टल लाइन इस तरह से समझ के वहां पर ये देखना है कि कितनी उसकी रीडिंग है, वो आपका क्या होगा, वॉल्यूम होगा। ये क्यों होता है, ये पैरेलैक्स एरर होती है। अगर आपने ऐसा किया इधर उधर कहीं देख लिया तो वो आपका एरर हो जाएगा, एक्यूरेट वॉल्यूम आपका फाइंड नहीं कर पाएंगे, ठीक है। कभी कभी इस तरह से भी कर्व बन जाता है, तो वो आपको दोनों ही देखने हैं। कभी कभी ऐसे कर्व बन जाता है और कभी ऐसे कर्व बन जाता है। क्यों बन जाता है ये सब सारी आप हायर क्लास में पढ़ेंगे। तो आपको वॉल्यूम ऊपर वाली जो लाइन है या नीचे वाली लाइन है वो जहां पर टच कर रही है वो आपका वॉल्यूम होगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें इस तरह से आप जो लिक्विड का वॉल्यूम है आप क्लियरली फाइंड कर सकते हैं with the help of the graduated cylinder या फिर ग्रेजुएटेड बीकर। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। देखिएगा बात करते हैं, अब सेकंड आता है आपका डायरेक्ट जो फिजिकल क्वांटिटी है, एरिया। अभी आपने वॉल्यूम के बारे में देखा, वॉल्यूम अगर आपको नहीं क्लियर हुआ है तो बार-बार आप रिपीट करिएगा, उन चीज़ों को देखिएगा, समझिएगा। अगर कोई भी डाउट है, कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करिएगा, उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। चलिए बात करते हैं, अब देखिएगा एरिया। तो एरिया क्या है, अब देखिए एरिया मीन्स क्या है कि जो आपका सरफेस है, जितना सरफेस ऑक्यूपाई कर रखा है किसी भी ऑब्जेक्ट ने, किसी भी बॉडी ने जितना सरफेस ऑक्यूपाइड कर रखा है उसको बोला जाता है एरिया। क्या बोला जाता है, एरिया। अब ये, ये भी क्या है, एक डायरेक्ट फिजिकल क्वांटिटी है जिसको हम डायरेक्ट करते हैं with the help of length and breadth. जो लेंथ है और जो ब्रेथ है किसकी, जो ऑब्जेक्ट की लेंथ और ब्रेथ है उसकी हेल्प से हम इसका एरिया फाइंड करते हैं। क्लियर। हमेशा एक्सप्रेस की जाता है, किसमें एक्सप्रेस करेंगे आप, मीटर जो लेंथ है वो क्या होती है, मीटर में होती है, ब्रेथ क्या होती है वो भी मीटर में। तो किसमें एक्सप्रेस करेंगे, मीटर स्क्वायर में। तो हमेशा जो एरिया है वो किसमें एक्सप्रेस करेंगे, इन the metre square में। अब कोई आपकी रेगुलर शेप है, जैसे मान लो स्क्वायर हो गया, रेक्टेंगल हो गया, सर्किल हो गया, ट्रायंगल हो गया, तो ये सारी क्या आपकी रेगुलर शेप है। क्या है, रेगुलर शेप है। रेगुलर शेप का आप जो वॉल्यूम है, सॉरी जो आप एरिया है वो आप क्लियरली फाइंड कर सकते हैं with the help of formula. किससे फॉर्मूले से आप फाइंड कर सकते हैं। जैसे कुछ रेगुलर शेप दे रखी है, यहाँ पर आपका दे रखा है एक स्क्वायर दे रखा है, रेक्टेंगल दे रखा है, सर्कल दे रखा है और ट्रायंगल दे रखा है। तो जो आप एरिया फाइंड कर रहे हैं स्क्वायर का, क्या होता है, length into length mean side into side. तो क्या है, लेंथ इंटू लेंथ क्यों है, क्योंकि साइड दोनों क्या होती हैं, इसमें जो एरिया आप फाइंड कर रहे हैं स्क्वायर का, तो स्क्वायर की साइड क्या होती है, सारी सेम होती है। तो इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं लेंथ इंटू लेंथ। बात करते हैं कि रेक्टेंगल, रेक्टेंगल में क्या होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ। जो एरिया है आप फॉर्मूले से फाइंड कर सकते हैं। जो अगर आपको फॉर्मूले नहीं याद हैं तो इनको याद कर लीजिए। तो बात करते हैं कि area of the square, square का क्या होता है, लेंथ इंटू लेंथ। बात करते हैं कि रेक्टेंगल, रेक्टेंगल क्या होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ। अब इसके बाद सर्किल, सर्किल का क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. क्या होता है, pi r square means pi into r, r क्या होगा उसका रेडियस, रेडियस का मल्टीप्लाई करेंगे रेडियस स्क्वायर का, वो क्या आ जाएगा, उसका एरिया आ जाएगा। इसके बाद ट्रायंगल, ट्रायंगल का क्या होता है, हाफ बेस इंटू हाइट। ये किसका एरिया होगा, ये ट्रायंगल का एरिया होगा। आप सिंपली जो एरिया है, रेगुलर शेप है, उनका एरिया आप simply by the help of the formule आप फाइंड कर सकते हैं। अब देखिएगा कि अगर आपका इरेगुलर शेप है, अब आपकी अगर शेप है क्या इरेगुलर है, तो इर सॉरी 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 हाँ, अगर आपकी शेप कैसी इरेगुलर है तो इरेगुलर शेप का जो एरिया आप कैसे फाइंड करेंगे। जैसे आपका कोई लीफ दे रखी है या आपकी फेदर है कोई, है ना, कोई भी इरेगुलर ऑब्जेक्ट हो सकता है, कोई इरेगुलर आपकी शेप है इस तरह से दे रखी है, ऐसे दे रखा है, ऐसे दे रखा है, ऐसे दे रखा है, तो आप कैसे उसका जो एरिया है फाइंड करेंगे। तो आप इसका एरिया फाइंड नहीं कर सकते हैं, डायरेक्ट फॉर्मूले से आप फाइंड नहीं कर सकते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, इसको प्लॉट करना पड़ेगा किस पर, ग्राफ पेपर पे आपको प्लॉट करना पड़ेगा, उसकी हेल्प से आप उसका एरिया फाइंड कर सकते हैं। किससे, ग्राफ पेपर से। तो ग्राफ पेपर की हेल्प से, जो ग्राफ पेपर होता है इसको आप इनडायरेक्टली मेथड बोलते हैं, इनडायरेक्टली मेथड यूज करते हैं किसी भी इरेगुलर शेप को फाइंड करने के लिए यूजिंग the graph paper. तो आपको क्या है, ग्राफ पेपर होता है, आपने देखा होगा, ठीक है, ग्राफ पेपर होता है। इसमें जो एक्टिविटी देखा है परफॉर्म एक्टिविटी सेकंड, इसमें एक्टिविटी कोई है नहीं, हो सकता है उस बच्चे ने जो पीडीएफ भेजा हो उसमें एक्टिविटी नहीं आ पाई हो, लेकिन एक्टिविटी हो सकता हो या ना भी हो। लेकिन क्या होता है कि ग्राफ पेपर इस तरह से होता है, इसमें क्योंकि दे रखा है एक्टिविटी टू पर जाइए, परफॉर्म एक्टिविटी टू, तो आपको एक्टिविटी टू परफॉर्म करना क्या है, इस तरह से, इस तरह से ग्राफ पेपर होता हो, आपने देखा होगा, लाइन लाइन बनी होती है इस तरह से सारी। तो वहाँ पर आपको ऑब्जेक्ट बनाना है इस तरह से, जो भी ऑब्जेक्ट है बनाना है। ये ब्लॉक तो क्या होते हैं सेम, जो भी जो मेजरमेंट है उसका ब्लॉक का मेजरमेंट कर देना है, कितनी इसकी लेंथ है, कितनी ब्रेथ है, इस रेट इस हिसाब से जो भी है, जो आपकी इरेगुलर शेप है उसका आप फाइंड कर सकते हैं area with the help of the graph paper. तो ग्राफ पेपर आपके पास है तो ग्राफ पेपर पर उसको बनाइएगा। इसके बाद जो बॉक्स है बॉक्स को काउंट करिएगा, उसका जो एक एक बॉक्स का एरिया काउंट करिएगा, आप मल्टीप्लाई करते चले जाइएगा सारे एरिया, या फिर एक एक एरिया को सबको ऐड कर दो, ठीक है, जितने भी जो बॉक्स है उनको सबको ऐड करते चले जाओ, कितने आपके बॉक्स हैं, उस जो भी आपका ऑब्जेक्ट है इरेगुलर शेप है उसका आप एरिया फाइंड कर सकते हैं यूजिंग the graph paper, ठीक है, इस तरह से आप फाइंड कर सकते हैं। अब इसके बाद देखिएगा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं, क्या है कि डेंसिटी। डेंसिटी क्या होती है अब ये समझिएगा, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। देखिएगा कॉन्सेप्ट, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है डेंसिटी का उसको समझिएगा कि कितना, ये कैसे डिफाइन करते हैं कि अमाउंट ऑफ मैटर, मैटर कितना है किसी भी ऑब्जेक्ट का, मैटर कितना है per unit volume, per unit volume जितना मैटर होता है वो उसको, उसको क्या बोलते हैं, डेंसिटी ऑफ द सब्सटेंस. क्या होगा डेंसिटी। अब डेंसिटी क्या बताती है हमको कि जो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट है क्या, किस तरह से पैक्ड है, <clears throat> सॉरी, कि ऑब्जेक्ट है किस तरह से पैक्ड है, क्लोजली पैक्ड है या फिर कितनी उसकी डेंसिटी है, कितना डेंसली पैक्ड है, कितना क्लोजली पैक्ड है या फिर लूजली पैक्ड है, वो हमको क्या बताता है, डेंसिटी बताता है। जैसे बात करते हैं कि अगर मैटर क्या है, क्लोजली पैक्ड है, तो क्लोजली पैक्ड है इसका मतलब क्या है कि उसकी डेंसिटी हाई डेंसिटी है, डेंसिटी क्या हाई डेंसिटी है, ऑब्जेक्ट क्या हैवियर है, ऑब्जेक्ट क्या हैवी है। अब ये क्लोजली पैक्ड और लूजली पैक्ड का मतलब जो मीन्स है, आप हायर क्लासेस में जब आप हो सकता है एट्थ या नाइन्थ में पहुंचे जब समझें, क्लोजली पैक्ड का मतलब क्या होता है, क्लोजली का मतलब क्या है, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं, जैसे कोई मैटर है वो किससे बना है, मॉलिक्यूल से मिलकर बना हुआ है, तो मॉलिक्यूल क्लोजली पैक्ड है, इनके बीच का जो स्पेस है बहुत कम है, क्लोजली एक दूसरे ऊपर बिल्कुल भरते चले जा रहे हैं आप, तो उसको बोलते हैं क्लोजली पैक्ड। और लूजली पैक्ड की स्पेस क्या है, थोड़ा सा ज़्यादा दूर दूर मॉलिक्यूल्स है, तो उसे बोलेंगे लूजली पैक्ड। तो इस तरह समझ सकते हैं। तो क्या है कि अगर कोई भी मैटर है क्लोजली पैक्ड है, इसका मतलब क्या है, उसकी डेंसिटी हाई है, डेंसिटी हाई है वो हैवियर होगा। अगर मैटर क्या है लूजली पैक्ड है, लूजली पैक्ड का मतलब क्या है, जो डेंसिटी है वो क्या है, लो है, <clears throat> सॉरी डेंसिटी क्या है, लो है, और ऑब्जेक्ट क्या है, लाइटर, ऑब्जेक्ट क्या है आपका हैवियर नहीं, आपका लाइटर है एज कंपेयर टू जहां पर आपका जो मैटर है वो क्लोजली पैक्ड है, ठीक है। लूजली पैक्ड में क्या हो जाएगा, डेंसिटी आपकी लो होगी और ऑब्जेक्ट लाइटर होगा। अब इसके बाद देखते हैं कुछ एग्जांपल समझते हैं, जैसे कि बात करते हैं आयरन की। आयरन और वुड में कंपेयर करते हैं तो आयरन क्या है, आयरन हैवियर होता है एज कंपेयर टू वुड। क्यों? क्योंकि जो आयरन है, <clears throat> आयरन की जो डेंसिटी होती है हायर डेंसिटी, हाई डेंसिटी होती है एज कंपेयर टू वुड।
अब इसके बाद बात करते हैं डेंसिटी क्या है। डेंसिटी भी एक डिराइव्ड physical क्वांटिटी है, क्योंकि ये सारे क्या पढ़ना है हम लोग, डिराइव्ड फिजिकल क्वांटिटी पढ़ना है। ये डिराइव की जाती है किससे, ये फिजिकल क्वांटिटी डिराइव की जाती है, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी डिराइव की जाती है, जो कि मास और वॉल्यूम की हेल्प से इसको डिराइव किया जाता है। और समझ में आएगा, इसका फॉर्मूला देखिएगा, फॉर्मूले से ये समझ में आ जाएगा किस तरह से डिराइव किया है। क्या बताया था मैंने, it is the ratio of, या आप बोल सकते हो ratio of the mass of the substance to the volume of per unit volume. ठीक है, ये डिफाइन कर सकते हैं। कैसे डिफाइन करते हैं, amount of the substance per unit volume, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस क्या है, उसका मास। तो it is the also, it is also defined by the, it is the ratio of the mass of the substance per unit volume. तो क्या होगा, डेंसिटी आप कैसे फाइंड करेंगे, D equal to mass per unit volume. तो ये है फॉर्मूला है, आपको याद रखना है। इसको मैं क्लियर और बनाता हूँ, देखिएगा। तो डेंसिटी क्या होगी आपकी, मास पर यूनिट वॉल्यूम, ये आपकी डेंसिटी होगी। मास की यूनिट क्या है, मास को किसमें एक्सप्रेस करते हैं, केजी। वॉल्यूम को किसमें करते हैं, मीटर क्यूब। तो अगर जो एक्सप्रेशन है डेंसिटी का, कैसे करोगे आप, केजी पर मीटर क्यूब में। किसमें करोगे, केजी पर मीटर क्यूब में। किसको, किलोग्राम पर क्यूब मीटर या मीटर क्यूब में आप एक्सप्रेस करोगे किसको, डेंसिटी को। अब देखिएगा कि अगर कोई भी, कोई भी रेगुलर बॉडी है, कोई भी रेगुलर बॉडी है, उसका आपको डेंसिटी मेजर करनी है। उसकी क्या करनी है, डेंसिटी मेजर करनी है। तो डेंसिटी कैसे मेजर करेंगे, तो सबसे पहले डेंसिटी में क्या होता है, मास और वॉल्यूम दोनों चीजें, तो दोनों ही चीज आपको पता होनी चाहिए। तो मास आप कैसे फाइंड करेंगे, बीम बैलेंस होता है, उसकी हेल्प से आप मास को कैलकुलेट कर लेंगे। कोई भी अगर रेगुलर बॉडी है उसके मास को कैसे कैलकुलेट करेंगे, with the help of beam balance. अब इसके बाद वॉल्यूम है, वॉल्यूम कैसे फाइंड करेंगे, with the help of फॉर्मूले। जो फॉर्मूले मैंने आपको बताया थे, क्यूब का क्या होता है, लेंथ का या फिर साइड का क्यूब, और जो क्यूबाइड होता है उसका क्या होता है, length into breadth into height. इस हेल्प से आप वॉल्यूम फाइंड कर सकते हैं, और मास आप किससे फाइंड कर लेंगे, बीम बैलेंस से फाइंड कर लेंगे। तो आप किसी भी ऑब्जेक्ट की, किसी भी बॉडी की आप डेंसिटी फाइंड कर सकते हैं, मास पर यूनिट वॉल्यूम। आप फॉर्मूले में डायरेक्ट पुट करिए और डेंसिटी फाइंड कर लीजिएगा। ठीक है, तो ये तो है डेंसिटी के बारे में। अब इसके बाद देखिएगा, नेक्स्ट बात करते हैं स्पीड की। किसकी बात करते हैं, स्पीड की। अब देखिएगा कि ये जो सारी चीज़ें हैं, पूरा का पूरा मैं चैप्टर इसलिए एक बार में अपलोड करता हूँ जिससे कि आपको कहीं इधर उधर सर्च ना करना पड़े कि ये टॉपिक कहाँ है, ये टॉपिक कहाँ है। इसलिए पूरा का पूरा जो, अ, पूरा चैप्टर है मैं एक बार में ही अपलोड कर देता हूँ, जिससे कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, आपको बार बार सर्च ना करना पड़े। और अगर आप बोर होते हैं कि आपने थोड़ा सा देख लिया, आपको नहीं समझ में आ रहा, बोर हो रहे हैं, तो आप बंद कर दीजिएगा। क्योंकि चैप्टर आपने देखा स्कूल में क्या एक दिन में चैप्टर कंप्लीट हो जाता है, नहीं होता है, धीरे धीरे करके पढ़ाते हैं, कुछ आज पढ़ाया, कुछ कल, कुछ कल, इस तरह से पढ़ाते हैं। तो आपको भी धीरे धीरे करके उसको पढ़ना है, ये नहीं कि एक बार में ही आपको पूरा कर लेना है, चाहे समझ में आए चाहे ना आए, तो आपको धीरे धीरे करके पढ़ना है। ठीक है, नहीं समझ में आ रहा तो बंद कर दीजिए, पॉज कर दीजिए, बिल्कुल नहीं देखना है। फिर आप दूसरे दिन देखिएगा, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, आप इनको एक एक करके देखिएगा जरूर। ठीक है, एक दिन में मत देखिएगा, धीरे धीरे करके आप देखिएगा। अब बात करते हैं स्पीड की।
तो स्पीड का कॉन्सेप्ट समझिएगा। स्पीड क्या होती है? Speed is defined as the distance covered by object in unit time. कितने टाइम में, यूनिट टाइम में कितनी डिस्टेंस है कवर कर रही है कोई भी बॉडी, कोई भी ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है इन यूनिट टाइम में, उसे बोला जाता है स्पीड। जैसे कि आप अगर बाइक चलाते हैं, कार वगैरह चला रहे हैं, तो आप बोल रहे हैं कि 50 किलोमीटर पर आवर से जो कार है या जो बाइक है हमारी ट्रैवल कर रही है, ठीक है, 50 किलोमीटर पर आवर से। तो 50 किलोमीटर पर आवर का मतलब क्या है कि 50 किलोमीटर डिस्टेंस कवर किया उसने वन आवर में। वन आवर में कितनी डिस्टेंस कवर की है? 50 किलोमीटर। अब क्या है कि जो स्पीड है, स्पीड हमको बताती है कि कोई भी ऑब्जेक्ट कितना मूव कर रहा है, कितना फास्ट मूव कर रहा है या कितना स्लो मूव कर रहा है। कोई भी ऑब्जेक्ट कितना फास्ट मूव कर रहा है एंड कितना स्लो मूव कर रहा है, ये हमको कौन बताता है? स्पीड बताता है। मान लो कि अगर कोई ये व्हीकल है, ये कोई व्हीकल है, वो मूव कर रहा है 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और दूसरा व्हीकल है बी, वो क्या कर रहा है, वो 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से मूव कर रहा है। तो आप क्या बोलेंगे कि जो व्हीकल ए है वो मूव कर रहा है फास्टर, ये vehicle moving faster as compare to B vehicle. तो ए जो है फास्ट मूव कर रहा है एज कंपेयर टू बी से। क्यों? क्योंकि स्पीड क्या उसकी ज़्यादा है 60 किलोमीटर पर आवर, और बी की क्या है 50 किलोमीटर पर आवर। तो ये भी क्या है, ये भी एक डायरेक्ट physical क्वांटिटी है जो कि डिस्टेंस और टाइम से डायरेक्ट की जाती है। अगर आपको फाइंड करना है, अगर आपको कोई भी स्पीड फाइंड करना है तो आपको क्या पता होना चाहिए, डिस्टेंस पता होना चाहिए और साथ में कितना टाइम लग रहा है वो पता होना चाहिए। ठीक है, बात करते हैं कि नेक्स्ट जो फॉर्मूला है उसकी बात करते हैं, किस तरह से इसको एक्सप्रेस करते हैं। तो ये फॉर्मूला दे रखा है, थोड़ा सा क्लियर नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूंगा किस तरह से कि टोटल डिस्टेंस आप कवर कर रहे हैं, कितनी टोटल डिस्टेंस आपने कवर की। मान लो आपने यहाँ से चलना स्टार्ट किया, यहाँ से आपने चलना स्टार्ट किया, पहले यहाँ गए, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ, इस तरह से आप यहाँ पहुँच गए। तो अब पूछा जाएगा आपसे कि स्पीड बताइए, आप स्पीड कैलकुलेट करिए क्या स्पीड है इसकी। तो क्या है टोटल डिस्टेंस, आपने इतनी डिस्टेंस कवर की, फिर इतनी डिस्टेंस कवर की। मान लो ये आपकी वन किलोमीटर है, ये टू किलोमीटर है, ये थ्री किलोमीटर है, ये टू किलोमीटर है, ये वन किलोमीटर है, है ना, ये फाइव किलोमीटर। तो क्या करेंगे, जो डिस्टेंस आपको टोटल डिस्टेंस निकाल देना है, क्या टोटल डिस्टेंस निकालना है और कितना टाइम लग रहा है टोटल आपको टाइम निकालना है। ठीक, तो क्या हो जाएगा total distance upon total time, वो आपकी क्या आ जाएगी स्पीड, क्या आ जाएगी स्पीड ऑफ द जो भी आपकी ऑब्जेक्ट है, जो बॉडी है वो ट्रेवल कर रही है। तो टोटल डिस्टेंस निकालना है और टोटल आपको टाइम निकालना है, कितना टाइम लग रहा है उस डिस्टेंस को कवर करने में। तो इस हिसाब से जो भी है आप किसी भी बॉडी की, किसी भी ऑब्जेक्ट की आप स्पीड फाइंड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये तो था, this is the whole analysis of this topic. अगर आपको अभी भी कोई भी डाउट हो, कोई भी चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं, तो आप बार-बार उनको देखिएगा, अपने डाउट सारे क्लियर करिएगा। इसके बाद जब आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करिएगा। ठीक है, now this is the whole analysis of this topic and thank you for watching.